नमस्कार, महाराष्ट्र फाइल्स देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। महाराष्ट्र की राजनीति में उथल-पुथल अभी भी जारी है। उद्धव गुट और शिंदे गुट के बीच अब एक नए मुद्दे को लेकर सियासी जंग छिड़ गई है। ये मुद्दा दशहरे पर शिवाजी पार्क में मेगा रैली करने का है। दरअसल हर साल दशहरे पर शिवसेना शिवाजी पार्क में परंपरागत रैली करती आई है, लेकिन इस बार सीएम एकनाथ शिंदे ने शिवाजी पार्क में Dussehra rally करने का ऐलान किया है। तो वहीं दूसरी तरफ Uddhav Thackeray ने भी बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि शिवसेना ही शिवाजी पार्क में Dussehra rally करेगी। तो दोनों गुटों में एक बार फिर से वर्चस्व का मुद्दा गरमाया है। Dussehra rally के आयोजन को लेकर BMC के वार्ड ऑफिस में एप्लीकेशन भी दर्ज की जा चुकी है, पर अब देखना होगा कि किस गुट को परमिशन मिलता है। पर इसको लेकर राजनीति चरम पर है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
हर बार हम देखते हैं कि Dussehra rally में शिवसेना की तरफ से बड़ा आयोजन किया जाता है, पर इस बार तो एकनाथ शिंदे कह रही है कि हम ही असली शिवसेना है, वो रैली का आयोजन करेंगे। तो इस बार की जंग कैसी नजर आएगी?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि Uddhav Thackeray ने जो कहा है वो भी सच है।
जी, बिल्कुल,
Uddhav Thackeray बोल रहे हैं कि शिवसेना की रैली ही होगी, वहाँ होगी तो शिवसेना की ही रैली, लेकिन अब शिवसेना की असलियत देखना जरूरी है कि असली शिवसेना कौन सी है। अब Dussehra के लिए रैली की जाती है शिवाजी पार्क में, ये परंपरा रही है शिवसेना की और शिवसेना की इस परंपरा को तोड़ा भी नहीं जाना चाहिए।
जी
लेकिन ये परंपरा किसकी है, शिवसेना किसकी है और शिवसेना का मतलब क्या है?
जी
शिवसेना और शिवाजी पार्क दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ शब्द है, लेकिन यहाँ पर वैचारिक और दूसरे स्तर पर संपत्ति के उत्तराधिकारी की बात है।
जी
Uddhav Thackeray बाला साहब ठाकरे के संपत्ति के उत्तराधिकारी हो सकते हैं, उनके विचार के उत्तराधिकारी कौन होगा इसका निर्धारण Uddhav Thackeray नहीं करेंगे।
जी नहीं कर सकते हैं जी
और अगर इस बीच जो राजनीतिक घटनाएं घटी है महाराष्ट्र में उसको देखेंगे तो साफ तौर पर लगता है कि वैचारिक उत्तराधिकारी अगर बाला साहब ठाकरे के होना चाहिए शिवसेना के अंदर तो वो है एकनाथ शिंदे।
जी
क्योंकि पहली बार इतिहास में अगर भारत के पॉलिटिकल इतिहास को देखा जाए तो पहली बार एक विचारधारा यानी धार्मिक विचारधारा के आधार पर कोई पार्टी टूटी है, और वो हिंदुत्व के मुद्दे पर।
हिंदुत्व के मुद्दे पर,
क्योंकि पहले कांग्रेस में कई विभाजन हुए, जो कांग्रेस में कई विभाजन हुए उसका आधार आपसी मनमुटाव था, महत्वाकांक्षाओं की लड़ाई थी।
भारतीय जनता पार्टी से भी कुछ अलग हुए हैं नेता, और नेता जो हुए हैं अलग वो अपनी पार्टी भी बनाए हैं, लेकिन उनका आधार भी अपनी महत्वाकांक्षा रहा है। जितनी छोटी-छोटी रीजनल पार्टियां टूटी या फिर जनता पार्टी का विभाजन हुआ और जनता पार्टी से अलग-अलग पार्टियां बनी, चाहे राजद हो, जदयू हो या फिर समाजवादी पार्टी हो, बसपा, सपा, ऐसी कई पार्टियां बनी, लेकिन हिंदुत्व के मुद्दे पर किसी पार्टी से अलग गुट बनाकर हिंदूवादी पार्टी अपने आप को घोषित करने का जो जिम्मा उठाया वो Eknath Shinde ने उठाया, क्योंकि Uddhav Thackeray ढाई सालों तक लगभग ऐसी स्थिति में रहे कि वो अपनी परंपरागत पुरानी विचारधारा को त्याग दिए थे। तो ऐसी स्थिति में वैचारिक उत्तराधिकारी अगर Eknath Shinde को माना जाए तो दूसरे तरफ शिवसेना, असली शिवसेना जो है वो Eknath Shinde के गुट को होना चाहिए। और अगर असली शिवसेना Eknath Shinde का है तो फिर ऐसी स्थिति में शिवाजी पार्क में रैली करने का दावा Eknath Shinde का मजबूत होता है और उन्हीं को परमिशन दी जानी चाहिए। दूसरी बात जहां तक है Uddhav Thackeray की, Uddhav Thackeray अड़े हुए हैं क्योंकि उनके पास मजबूरी है। Uddhav Thackeray के हाथों से शिवसेना खिसकती जा रही है, पार्टी के नेता खिसक गए, सारे के सारे विधायक भाग गए उनके साथ छोड़कर। पार्टी के जो स्टेट लीडरशिप हैं वो तो उनके साथ जा ही रहे हैं, जिला स्तर के संगठन Eknath Shinde के साथ जा रहे हैं, और राष्ट्रीय स्तर पर जैसा कि देखा आपने कि 15 राज्यों में से 12 राज्य के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं शिवसेना के, वो Eknath Shinde के साथ चले गए हैं। ऐसे में धीरे-धीरे जो शिवसेना के ऊपर पूरी तरह से इनका कब्जा खत्म हो चुका है, तो वो एक आधार देख रहे हैं कि कहीं न कहीं कार्यकर्ताओं, लोगों में जो सामान्य लोग हैं, जो वोट देते हैं, जो शिवसेना के कार्यकर्ता हैं, जो चुनाव नहीं लड़ते हैं, वो उसके बीच संदेश जाए कि अभी भी Uddhav Thackeray की शिवसेना जो है वो इतनी कमज़ोर नहीं हुई है, वो शिवाजी पार्क में ही रैली करेगी।
जी।
पिछले 2 सालों से कोरोना के कारण ऐसे भी Uddhav Thackeray को मौका नहीं मिल रहा था और इसके बाद अब मौका मिला है, तो वो ये चाहते हैं कि अपनी कमजोरी को छुपाए रखें और इसलिए बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं कि हम ही वहाँ पर रैली करेंगे, हमारे कार्यकर्ता रैली करेंगे।
जी। नहीं मिला, हाँ।
यहाँ तक कि अगर सरकार परमिशन नहीं देती है, BMC के तरफ से परमिशन नहीं मिलता है, तो भी वो रैली करने की तैयारी कर रहे हैं।
जी। कैसे करेंगे फिर परमिशन के बिना?
वो आधार है, क्योंकि वो रैली तो करने वाले नहीं हैं, तो अभी ये बातें कर रहे हैं, अभी से अपने कार्यकर्ताओं का, अपने समर्थकों का मनोबल तोड़ना नहीं चाहते हैं।
जी। जी। हाँ। हाँ। जी।
लेकिन पर्दे के पीछे क्या चल रहा है?
हम्म।
शिवसेना का Uddhav Thackeray गुट पूरी तरह से डरा हुआ है।
जी।
उसको लग रहा है कि शिवाजी पार्क में रैली के परमिशन उन्हें नहीं मिलने वाली है, इसलिए वो बैकअप प्लान भी बनाए हुए हैं। अगर Uddhav Thackeray को ये पता है कि वो शिवाजी पार्क में ही Dussehra की रैली करेंगे, तो वो शिवसेना का Uddhav Thackeray का गुट दूसरा जगह या जो दूसरी जगह पर रैली करने की तैयारी क्यों कर रही है, उसके लिए परमिशन के एप्लीकेशन क्यों दे रही है?
जी। जी। हाँ।
बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स ग्राउंड में Uddhav Thackeray के गुट ने एप्लीकेशन दिया है कि यहां पर Dussehra rally करने का परमिशन दिया जाए।
अच्छा। जी। हाँ।
अगर शिवसेना और Uddhav Thackeray रैली को संबोधित शिवाजी पार्क में करेंगे तो वहां पर क्या शिवसेना के दूसरे नेता करेंगे?
पर वो तो ऐसे बयान दे रहे हैं कि शिवाजी पार्क में ही होगी Dussehra rally.
तो वो तो बयान, यही बात है ना कि गीदड़ भभकी देना, लोगों के सामने अपने असली डर को नहीं दिखाया जा सकता, उस डर को छुपाए रखने के लिए वो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि उन्होंने लगभग सरेंडर कर दिया है।
जी। जी। लेकिन स्थिति परिस्थिति की बात करें राजीव जी, तो क्या लगता है एप्लीकेशन उन्होंने दिया है, उनको परमिशन मिलेगा शिवाजी पार्क में या नहीं?
देखिए, अभी इस पर कुछ भी विश्वास के साथ नहीं कहा जा सकता क्योंकि स्थितियां बहुत विकट हो गई है।
कहा नहीं जा जी, जी। हम्म।
पहले BMC में एक एप्लीकेशन मिलते थे, उसके बाद छोटे-मोटे एप्लीकेशन दूसरे पार्टियों में के लोग या फिर स्थानीय कार्यकर्ता के स्तर पर, नेता के स्तर पर दिया जाता रहा होगा, लेकिन ये परंपरा रही थी कि शिवसेना का एप्लीकेशन आता है, उन्हें एक्सेप्ट कर लिया जाता है क्योंकि शिवाजी पार्क में उसी को परमिशन दी जाती रही है और BMC को भी कोई कठिनाई नहीं होती थी।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
BMC में ऐसे नियम के अनुसार तो है कि जो पहले आता है उसको परमिशन दे दी जाती है, लेकिन इस बार परमिशन तो शिवसेना को ही दी जाएगी।
जी, जी।
अब लड़ाई ये है कि असली शिवसेना कौन है।
अगर मान लिया जाए Uddhav Thackeray को परमिशन नहीं मिलती है तो कितना बड़ा झटका उद्धव के लिए होगा?
ये तो बड़ा झटका होगा ही, लेकिन उसके पहले ये समझना जरूरी है कि परमिशन किसे दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती है, क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल समय है BMC के लिए।
जी, जी।
BMC भी कानूनी स्तर पर सलाह ले रही है, अपने कानूनी विशेषज्ञों के साथ BMC की टीम जा रही है, बता रही है कि भाई दो दो एप्लीकेशन आए हैं, किसको दें। लेकिन वो अगर किसी एक को दिया जाता है तो उसके कानूनी पहलू भी समझा जा रहा है कि दूसरा जाएगा हाई कोर्ट, supreme court, कि किस आधार पर उनका एप्लीकेशन रिजेक्ट किया गया।
हम्म, हम्म। जी।
अब इस लड़ाई में दोनों ही हो सकता है ऐसी स्थिति आएगी कि दोनों को ही परमिशन न दी जाए।
हाँ।
अगर दोनों को परमिशन नहीं दी जाएगी तो Eknath Shinde से बड़ा झटका Uddhav Thackeray के लिए लगेगा, क्योंकि ये ठाकरे परिवार का लगभग परंपरा रही है और Uddhav Thackeray बाला साहब ठाकरे के बेटे हैं।
जी। जी।
Uddhav Thackeray को उन्होंने अपना उत्तराधिकारी चुन लिया था, भले ही Uddhav Thackeray की ताकत के बारे में, उनकी विशेषताओं के बारे में वो भ्रमित हो गए थे। बाला साहब ठाकरे को पता नहीं था कि उनका पुत्र ऐसा कुपुत्र निकल जाएगा सुपुत्र होने के बदले। उन्होंने उनकी पूरी विचारधारा को तिलांजलि दे दी और इसलिए Uddhav Thackeray चाहते हैं कि कुछ भी बाला साहब ठाकरे के जो छोड़े हुए हैं उनको हम पकड़ के रखें।
इसलिए औरंगाबाद जाकर वो रैली करते हैं, जिस तरह से बाला साहब ठाकरे ने किया था, इसलिए शिवाजी पार्क में वो Dussehra की रैली करेंगे। तो ये सारी चीज़ें वो बनाए रखना चाहते हैं, लेकिन अगर वहाँ परमिशन नहीं दिया जाता है, वहाँ नहीं जा पाते हैं, तो Uddhav Thackeray को अपनी कमजोरी लोगों के सामने प्रदर्शित करने का एक समय मिल जाएगा।
जी।
लोग जान जाएंगे कि Uddhav Thackeray के हाथ में अब कुछ नहीं है, शिवसेना भी नहीं है और बाला साहब ठाकरे की विरासत भी नहीं है, यानी कि Uddhav Thackeray खोखले हो जाएंगे।
कुछ नहीं रहा, बिल्कुल।
तो Uddhav Thackeray के लिए प्रतिष्ठा का विषय है और वो प्रतिष्ठा धूमिल होने वाला है, क्योंकि Uddhav Thackeray को लगभग ये पता है कि परमिशन नहीं मिलेगी, इसीलिए दूसरे जगह पर ये एप्लीकेशन डाल रहे हैं।
जी। एप्लीकेशन डाल।
बांद्रा कुर्ला जो ग्राउंड है वहाँ पर वो हो सकता है कि आदित्य ठाकरे को भेजें, खुद इस बार रैली से बाहर ही रहें। अगर वो रैली में जाएंगे तो फिर हंगामा करने की कोशिश करेंगे, उसके आसपास शिवाजी पार्क के आसपास भीड़ इकट्ठा कर सकते हैं, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या होगी। इसके लिए भी भारतीय जनता पार्टी और Eknath Shinde की सरकार है जो तैयारी कर रही है। तो ये Dussehra rally जो है शिवसेना के दोनों गुटे के लिए एक बार फिर से शक्ति प्रदर्शन होने वाला है, जिसमें जिस तरीके से दही हांडी के समय, गणेश चतुर्थी के समय ये शक्ति प्रदर्शन हुआ और दोनों में ये दिखाई पड़ा कि Eknath Shinde का गुट भारी पड़ा है Uddhav Thackeray के ऊपर। ज़्यादा पंडाल उनके पास थे, ज़्यादा प्रोग्राम उनके पास थे, कार्यकर्ता ज़्यादा उनके पास थे। तो इस बीच जो Dussehra की जो रैली होगी उस रैली में शक्ति का प्रदर्शन होगा, जिसमें लगभग ग्राउंड पर यह मान लिया जाएगा कि असली शिवसेना Eknath Shinde की है, क्योंकि supreme court में तो बार-बार Eknath Shinde गुहार लगा रहे हैं कि जल्दी इस मामले का निपटाया जाए, ताकि हमें ये पता चल सके कि असली शिवसेना हमारे पास अगर है तो हम उसके अनुसार Uddhav Thackeray को जवाब देंगे, दूसरी चीज़ें जो है उसके अनुकूल होगी। लेकिन अब जब supreme court धीरे-धीरे मामला को टरका रही है, ज़्यादा दिन समय लगेगा, तो ऐसे में ग्राउंड पर ही दिखाना पड़ेगा कि असली शिवसेना कौन है। और वो दो जगह पर पता चल चुका है, Dussehra rally में भी पता चलेगा और फिर अंतिम फैसला तो जनता को करना है, चुनाव के समय किया जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Dussehra rally पर शिंदे और उद्धव गुट में जुबानी जंग तेज हो गई है। Uddhav Thackeray ने पार्टी पदाधिकारियों के साथ एक अहम बैठक भी की। इस दौरान उद्धव ने साफ किया कि शिवसेना की Dussehra rally शिवाजी पार्क में ही होगी। उद्धव ने समर्थकों से भीड़ जुटाने की अपील की है, तो उधर शिंदे गुट भी शिवाजी पार्क में Dussehra rally करने पर अड़ा हुआ है। यानी कि Dussehra rally को लेकर दोनों खेमों में तनातनी बढ़ती जा रही है। Uddhav Thackeray ने शिवसेना छोड़कर जाने वाले को ठग भी बताया है। अब देखना होगा Dussehra rally में किसकी जीत और किसकी हार होती है। आज के हमारे शो महाराष्ट्र फाइल्स में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।